हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Sleepy Classes संभव प्रीलिम क्रैश कोर्स लेके आई है जो 2023 प्रीलिम के लिए काफ़ी बच्चों ने ज्वाइन किया है और इसके अंदर हम सब्जेक्ट वाइज जो है लाइव क्लासेस लेते हैं, बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं, हम आंसर भी देते हैं। तो यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी मैं पढ़ाता हूँ और इसके अंदर जैसा कि अगर आपने यूट्यूब Sleepy Classes का फॉलो किया तो आपको पता होगा कि लास्ट ईयर जो हमने डिस्कस किया था काफ़ी क्वेश्चन यूपीएससी ने वो पूछे हैं। तो इस बार भी होप है कि ऐसे ही क्वेश्चन यूपीएससी पूछे। और साइंस एंड टेक में से एक छोटा सा टॉपिक यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, वो है दोस्तों CAR-T cell therapy and base editing के बारे में। तो आप इसको ध्यान से देखिए और जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है अपने नोट्स के अंदर वहाँ पे लिख सकते हैं। अब बात करते हैं CAR-T cell, very very important for this year. CAR-T cell plus base editing, यहाँ पे दोनों मैं करवाने जा रहा हूँ, तो ध्यान से सुनना, ठीक है। कार टी सेल और बेस थेरेपी दोनों को हमारी बॉडी के अंदर बी सेल है, टी सेल है, है ना, जो हमारी इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। कोई बाहर से कोई चीज़ आ रही है उसके अगेंस्ट हमारी वो ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, इम्यूनिटी बढ़ाते हैं बॉडी की। अब उनमें से जैसे टी सेल है, टी सेल क्या करेगा, कोई बाहर से कोई सेल आया तो टी टी सेल को पता चला कि भाई ये तो अपना है ही नहीं, है ना, तो ये तो फॉरेन वाला सेल है। तो टी सेल क्या करेगा, उस सेल को, लेट से ये सेल है, उस सेल को ख़त्म कर देगा। ये ये सेल जो है ये इन्फेक्शियस सेल है जो बाहर से आ रहा है, और ये हमारी बॉडी के लिए क्या होगा, ये होगा एंटीजन। हमारा एंटीबॉडी सिस्टम वर्क करेगा, जो टी सेल है यहाँ पे ये इसको ख़त्म कर देगा। टी सेल का ये काम है। अब ये सेल ख़त्म कैसे करते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि दो बेसिक कंसेप्ट पहले क्लियर करने जरूरी है, अदरवाइज आपको दिक्कत आएगी। अब यहाँ से मान लीजिए बाहर से कोई सेल आ रहा है, ठीक है, ये सपोज करो कोई वायरस है। अब अपने टी सेल जो हैं, टी सेल हैं बॉडी के, यहाँ पे इस तरह से ऐसे वेट कर रहे हैं उसकी कि आने दो, ठीक है। तो ये क्या है, ये हमारे लिए एंटीजन है, ये बॉडी के अंदर घुस रहा है। तो अपना जो टी सेल है वो इसको ख़त्म करेगा। कैसे ख़त्म करेगा, ये जो टी सेल है बेसिकली यहाँ पे जैसे वायरस आया तो ये जो टी सेल के ये वाला जो पोर्शन है, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला, ये बेसिकली है रिसेप्टर। रिसेप्टर ये क्या है, रिसेप्टर। तो ये क्या करते हैं, ये वाला जो उसके स्पाइक्स हैं, ये जो इसके साथ ये रिसेप्टर जो है इस तरह से अटैच होंगे टी सेल के, यहाँ से इस तरह से टी सेल को इधर बना देते हैं, थोड़ा सा इजी रहेगा। तो यहाँ से रिसेप्टर उसके साथ अटैच हुए और इस सेल को ख़त्म कर दिया, डेड कर दिया। सिमिलरली और भी होंगे, ये एक तो अकेला आएगा नहीं, है ना, ये कौन सा शहंशाह है, ठीक है, जो रात में अकेला चलेगा। तो यहाँ पे और भी होंगे, तो ये भी उनको ख़त्म करता जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अपना टी सेल जो है वो हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, जो इन्फेक्शियस सेल है उनको ख़त्म करता है।
ठीक है। अब मेरा जो पर्पज़ है वो है कि जब हम देखते हैं कि जो ब्लड कैंसर टाइप है, है ना, जो कैंसर सेल है, बेसिकली कैंसर सेल, अगर मैं वैसे बताऊं आपको कैंसर सेल है क्या, कैंसर सेल की बात जब होती है तो कैंसर सेल बेसिकली क्या है कि कोई हमारी जो हर एक बॉडी का जो सेल है ना, उसकी एक नॉर्मल ग्रोथ है। जब ट्यूमर कैसे बनता है उसकी बात करूँ, उसकी एक नॉर्मल ग्रोथ है। अगर आप देखोगे तो आपके जो उंगलियां हैं वो उतनी ही बड़ी हैं, है ना, ऐसा नहीं कि बढ़ती जा रही हैं, सुबह पता लगा वो इतनी इतनी बड़ी होगी, ऐसा नहीं है ना, दस दस फीट के तो वो थप्पड़ी हो जाएंगे फिर <laughs> है ना, उंगलियां इतनी इतनी बढ़ गई तो। तो यहाँ पे उंगलियां उतना ही साइज़ है सेल का, तो जितना ग्रो करते हैं तो वो उतना ही साइज़ हमारी बॉडी के ग्रो करता जाता है। लेकिन अगर मान लो ये ग्रोथ जो है अनकंट्रोल्ड हो जाए, है ना, कि ग्रोथ करता ही जा रहा है, तो वहाँ पे उसको बोलते हैं कैंसर सेल, उसको ट्यूमर बेसिकली बोलते हैं। तो सेल की ग्रोथ वहाँ पे कंट्रोल नहीं रहता, कंट्रोल नहीं रहता, वो ग्रो करता जाता है, करता जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे ट्यूमर बन जाता है। तो अब मैंने ये तो समझा दिया आपको कि बाहर कोई कोई सेल आएगा तो हमारा टी सेल कैसे काम करेगा, ठीक है। हालांकि बी सेल और टी सेल दोनों काम करते हैं, यहाँ पे हम क्योंकि टी सेल के साथ रिलेटेड थेरेपी है तो टी सेल ही पढ़ रहे हैं, तो हेल्थ के अंदर बाकी दूसरा सेल भी पढ़ेंगे। तो अब यहाँ पे हम्म तो यहाँ पे क्या हुआ कि टी सेल को हमने ट्रेन करना है कि जो कैंसर सेल है, जो कैंसर सेल है वो उसको भी टी सेल ख़त्म कर दे। अभी तो क्या चल रहा है, आप आप देखते हो कैंसर से किसको कैंसर है तो वहाँ पे अलग अलग कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, ये अलग अलग थेरेपीज़ के थ्रू वो गुजरते हैं, ठीक है। या फिर हम क्या करते हैं कि आ, किसी को कोई ट्यूमर है तो उतना, जैसे मान लीजिए बॉडी के अंदर यहाँ पे कोई ट्यूमर है, तो जब बॉडी के अंदर यहाँ पे ट्यूमर होता है तो आपको यहाँ पे नीचे भी होगा, है ना। यहाँ पे अगर ये मान लो, ये मैं मानता हूँ स्किन है, तो यहाँ पे कोई ट्यूमर बाहर को दिख रहा है, तो ये क्लॉटिंग क्लॉटिंग भी ऐसे ही होती है, हम्म यस, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे भी सेल होंगे, क्योंकि ये सेल ही प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, है ना, क्योंकि इनकी ग्रोथ अनलिमिटेड है, ये ग्रो करते जाते हैं। तो हमें अगर मान लीजिए इसको ट्रीट करना है तो सर्जरी से, तो हम यहाँ से थोड़ा थोड़ा ज़्यादा एरिया को कट करते हैं, इतना, है ना। क्यों कट करते हैं? क्योंकि एक भी सेल बच गया जिसकी ग्रोथ अनकंट्रोल है वो फिर उतना ही ग्रो कर जाएगा, तो हम उसको कट करते हैं। अब मान लीजिए किसको ब्रेन ट्यूमर है तो वहाँ पे ब्रेन का पोर्शन ज़्यादा कट करना, उसके साथ बहुत से, क्योंकि अलग अलग एरियाज है ब्रेन के अंदर, तो वो इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ता है बॉडी के ऊपर, किसी की याददाश्त भी जा सकती है, कि वो अलग अलग चीज़ें हो सकती है, कंट्रोल हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। तो यहाँ पे हमें कैंसर सेल को ख़त्म करना है। तो अगर हम टी सेल जो है वो नॉर्मली इतना काम नहीं कर पाते, लेकिन अगर मैं टी सेल को ट्रेन कर दूँ, ट्रेन कैसे कर दूँ कि इनके जो रिसेप्टर हैं वो इस तरह से बना दूँ कि ये जो जैसे ही इन्होंने कैंसर सेल देखा उसके साथ एकदम से अटैच हो गया और कैंसर सेल को ख़त्म कर दिया। ये मॉडिफिकेशन मुझे चाहिए, इसी को बोलते हैं CAR-T cell therapy. अब हम कैसे करेंगे ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, जो पेशेंट है, मान लीजिए ये पेशेंट है, ठीक है, कलर चेंज करते हैं। मान लीजिए दोस्तों ये पेशेंट है ए, ठीक है, अब इसको कैंसर है, तो हमने क्या किया, यहाँ से इसकी बॉडी से टी सेल निकाले, ब्लड निकाला, बेसिकली टी सेल को अलग किया, ठीक है, टी सेल आ गया हमारे पास। तो हमने टी सेल के अंदर अब क्या करना है, जीन editing, जीन editing करनी है, ठीक है। हम एक जीन इंसर्ट करते हैं टी सेल के साथ, टी सेल के अंदर एक जीन इंसर्ट करते हैं। अब इस जीन की वजह से यहाँ पे बड़े-बड़े जो रिसेप्टर आ जाते हैं, यहाँ पे बड़े-बड़े रिसेप्टर आ जाते हैं जिनको बोलते हैं काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर, CAR। तो अब पहले जो नॉर्मल टी सेल था, अब इसके साथ जो रिसेप्टर बड़े-बड़े आ गए, तो ये क्या बन गया, कार टी सेल। ये क्या बन गया, कार टी सेल, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसका नंबर इंक्रीज किया, ठीक है, इसको ग्रो करते गए करते गए लैब के अंदर। उसके बाद जो है पेशेंट के ब्लड के अंदर दोबारा इंसर्ट कर दिया, तो ये टी सेल जो है पेशेंट के ब्लड के अंदर चले गए। तो जो पहले टी सेल थे वो तो ऐसे ही थे, लेकिन अब कैसे हैं बॉडी के अंदर, इस तरह की, ठीक है। अब ये इस पेशेंट को कैंसर है, तो अब ये टी सेल जब बॉडी के अंदर जाएंगे तो जो कैंसर सेल होंगे उनको देखते ही ये क्या करेंगे, अटैच कर जाएंगे, है ना, इस तरह से अटैच कर जाएंगे और इसको ख़त्म करते जाएंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये टी सेल है, टी सेल जो है कैंसर, ये कैंसर सेल है, तो कैंसर सेल के साथ अटैच होके कैंसर को ख़त्म करते हैं। इसको बोलते हैं CAR T cell therapy. UPSC कैसे पूछेगा, यूपीएससी एक तो simple question, CAR T cell therapy किससे रिलेटेड है, आप बोलोगे कैंसर से। दूसरा यहाँ पे यूपीएससी अगर डिटेल में गया तो ये जीन editing है, बिल्कुल जीन editing है, क्योंकि टी सेल है, टी सेल जो उसको ख़त्म करते हैं और कैंसर सेल के अंदर इस तरह से एक्स्ट्रा रिसेप्टर लगाए जाते हैं टी सेल के अंदर, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है। मीन्स मॉडिफिकेशन ऑफ सेल बिल्कुल सही है, तो यहाँ पे हमने मॉडिफाई किया है, है ना, तो यहाँ पे हमने वो लगा दी है, जैसे आप बाइक मॉडिफाई करवाते हो, आप कार मॉडिफाई करवाते हो, car car basically chimeric antigen receptor है, नाम है CAR, इसीलिए उसको कार बोलते हैं। कार भी मॉडिफाई करवा सकते हो, तो यहाँ पे कार बेसिकली मॉडिफिकेशन है टी सेल की कि वो कैंसर सेल को ख़त्म कर दे। अब पढ़ते हैं बेस editing इसी के अंदर। अब एक केस आ गया इनके पास, जो पेशेंट था उसका नाम था अलीसा, अलीसा, ठीक है। इसको भी एक डिजीज थी जिसका नाम है टी ऑल। टी ऑल आप छोटा नाम याद रखोगे तो ज़्यादा बेटर है। ये भी एक ब्लड कैंसर है, ये भी एक ब्लड कैंसर है, ठीक है। ये क्या है, ब्लड कैंसर है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे अलीस, हम्म, यहाँ पे एक नया पेज, तो पेशेंट का नाम है जी अलीसा, तो केस अपने पास आया है आज, ठीक है। हम ट्रीट करेंगे, देखते कैसे क्या बनता है ट्रीटमेंट प्रोसीजर। तो अब इसको एक डिजीज़ है टी ऑल, ये एक टाइप का ब्लड कैंसर है, ठीक है। तो पहले डॉक्टर के पास पेशेंट जाएगा तो डॉक्टर कैसे ट्रीट करेगा, डॉक्टर के पास ऑप्शन क्या है कि कुछ कीमोथेरेपी कर दो, कुछ रेडियोथेरेपी कर दो, ये सारा काम किया, ठीक है। लेकिन टी ऑल जो है ये बेसिकली करता क्या कि आपका जो बोन मैरो है।
बोन मैरो के अंदर दिक्कत पेश करता है। मतलब इसके अंदर जो स्टेम सेल है, स्टेम सेल है जो बनाते हैं टी सेल, जो बनाते हैं टी सेल, हमारे ब्लड भी है, ब्लड वो भी स्टेम सेल से ही बनता है, आपको पता है। तो स्टेम सेल है बोन मैरो के अंदर जो बनाते हैं टी सेल, ठीक है। जो टी ऑल है ये इस स्टेम सेल को ही अफेक्ट कर देता है, स्टेम सेल को ही अफेक्ट कर देता है, ठीक है। इतना भी समझो, दोबारा आता हूँ इसी केस के ऊपर। तो कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी ये सारी करनी है हमने, ठीक है। तो उसके बाद ऑप्शन रिजल्ट नहीं आया, तो हमने क्या बोला कि ठीक है इसको CAR-T cell therapy दे लो, CAR-T cell therapy, ठीक है। अब हमारे पास सेकंड ऑप्शन है कि इसको CAR-T cell therapy, क्योंकि बहुत से लोग उसे ठीक होते हैं, CAR-T cell therapy देंगे। CAR-T cell therapy के अंदर मैंने क्या बताया कि हमें टी सेल चाहिए, कहाँ से आते हैं वो? पेशेंट से, पेशेंट से, ठीक है जी, पेशेंट से हम टी सेल निकालेंगे। लेकिन जो टी ऑल है उसके अंदर वो क्या कर रहा है, वो स्टेम सेल को इफेक्ट कर रहा है। कौन से स्टेम सेल को? जो टी सेल बनाते हैं। सो इट मीन्स कि जो अलीसा की बॉडी के अंदर जो टी सेल होंगे क्या वो हेल्दी होंगे या नहीं होंगे, ये बताइए। जो अलीसा की बॉडी के जो टी सेल होंगे टी ऑल के केस में, क्या वो हेल्दी होंगे या नहीं होंगे? नहीं, है ना। क्यों नहीं हेल्दी होंगे? क्योंकि स्टेम सेल ही डिफेक्टिव है। अगर यहाँ पे ही डिफेक्ट है तो टी सेल कैसे हेल्दी बनेंगे, है ना, टी सेल हेल्दी नहीं बनेंगे। तो CAR-T cell therapy के अंदर हम क्या करते थे, पेशेंट से हम टी सेल लेते थे, लेकिन ये तो टी सेल हेल्दी है ही नहीं, तो हम कैसे ले लें, है ना। <coughs> फिर हमने बोला कि चलो ठीक है, हम क्या करते हैं, डोनर से टी सेल लेते हैं, डोनर से टी सेल लेते हैं, डोनर से टी सेल लेते हैं। लेट से है ना, अलीसा को कोई और रिश्तेदार है या कोई भी है, तो हमने वहाँ से डोनर से टी सेल ले लिए। तो डोनर से जब टी सेल लिए तो टी सेल बंदे की बॉडी के अंदर डालेंगे। मान लीजिए किसी और से टी सेल लिए, मेरी बॉडी के अंदर डाल दिए। अब टी सेल के लिए कोई भी फॉरेन सेल होगा उसको क्या करेगा, वो खत्म करेगा, क्योंकि टी सेल के लिए कोई भी फॉरेन सेल होगा, मैंने बताया टी सेल का काम क्या है, कोई फॉरेन सेल आया उसको वो खत्म कर देगा। अब मेरी बॉडी के किसी और के टी सेल डाल दिए तो मेरी बॉडी के लिए भी वो वो जो फॉरेन टी सेल है, लेकिन मेरी बॉडी के टी सेल वीक है, तो जो फॉरेन टी सेल आया उसके लिए मेरी बॉडी के सेल सारे वीक होंगे। तो हो सकता है जो यहाँ पे भी जो अलीसा की बॉडी के अंदर अगर हम फॉरेन टी सेल डालें, क्योंकि उसकी बॉडी के टी सेल वीक है और फॉरेन टी सेल जो है उसके लिए कोई भी आएगा उसको उड़ा देगा, तो यहाँ पे अलीसा की जो बॉडी सेल है उन सभी को टारगेट करके उसको ख़त्म कर दे, ये हो सकता है, पॉसिबल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो यहाँ पे दिक्कत आ गई, तो हमें करें तो करें क्या? तो फिर हमने बोला कि यार अगर ये जो डोनर टी सेल है इसके अंदर हम कुछ एडिट करें, एडिट क्या करना चाहिए कि एक तो भाई अगर ये एलिसा की बॉडी के अंदर जा रहा है तो उसकी बॉडी के सेल को टारगेट ना करे। दूसरा, जब हम एलिसा को कीमोथेरेपी दे रहे हैं उस टाइम पे ये कुछ सेल जो है वो उस कीमोथेरेपी को सस्टेन कर जाए। तीसरा जो अलीसा की बॉडी के अंदर कैंसर सेल है उसको ये टारगेट कर दे, उसको ये ख़त्म कर दे। तो हम यहाँ पे एडिट करना है, तो हम क्या करेंगे, उसके जो बेस पेयर्स हैं, बेस पेयर्स हैं जो मैंने आपको बताया था, जैसे इस तरह से ए टी जी इस तरह से लिंक होते हैं ना, इसी तरह टी टी सेल के जो बेस पेयर हैं उनको हम एडिट करेंगे, एडिट करेंगे और उनसे हम तीन डिमांड अपनी पूरी करवाएंगे। एक तो अलीसा के सेल के बॉडी के अंदर जाएगा, तू टी सेल को बोलेंगे कि भाई तू बॉडी के अंदर जाएगा, उसके सेल की बॉडी को कुछ नहीं कहना, तो कहता ठीक है, हमने एडिट कर दिया। दूसरा ये पेशेंट टू पेशेंट होगा, क्योंकि अलीसा की बॉडी के सेल किस टाइप के हैं वो देखने पड़ेंगे, तभी यहाँ पे हम एडिशन वो कर पाएंगे कि इस टाइप के सेल को कुछ नहीं कहना। दूसरा वहाँ पे जाएगा तो जब कैंसर सेल आएंगे तो उनको तू मारेगा, वो कहता ठीक है। तीसरा अगर हम उसकी बॉडी को कीमोथेरेपी देंगे तो वहाँ पे कुछ वो नहीं करेगा कि ऐसा ना हो कि तू डिसइंटीग्रेट हो जाए, ब्रेक हो जाए, कुछ हो जाए, तो वो उसको तू सस्टेन कर पाएगा। टारगेट ओनली रिक्वायर्ड सेल, बिल्कुल। तो यहाँ पे हम ये काम करते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं टी सेल। तो यहाँ पे मैं क्विकली ले चलता हूँ आपको उस पेज के ऊपर जहाँ पे ये है, ठीक है। तो अलीसा के पास टी सेल ल्यूकीमिया है, मैंने आपको बताया ब्लड सेल कैंसर है, तो उसको छोड़ो। अब यहाँ पे क्या किया हमने, ये सारा प्रोसीजर तो कर लिया। अब हमने टी सेल को जब हमने बताया कि एडिट किया, जो डोनर के टी सेल है उसको एडिट किया, तीन डिमांड पूरी करवाई। एक तो कीमोथेरेपी को रजिस्ट कर जाए, दूसरा जो उसको ठीक है प्रोटेक्शन दे, तीसरा जो है वहाँ पे रिसेप्टर रिमूव कर, करवाए गए ताकि जो टी सेल है वो अटैक ना करे। अब इसके साथ इसके साथ एक्स्ट्रा रिसेप्टर हमने ऐड किए, क्यों किए? क्योंकि इसने कैंसर सेल को भी ख़त्म करना है, तो वहाँ पे एक्स्ट्रा रिसेप्टर ऐड किए ताकि ये कैंसर सेल को भी ख़त्म कर दे, ठीक है। तो ये थी दोस्तों यहाँ पे इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन कि किस तरह से ये पूरी थेरेपी काम करती है। I hope कि अब आपको जो CAR-T cell therapy और बेस editing है इसके अंदर वहाँ पे कोई दिक्कत ना आए, ठीक है, और ना ही आएगी, ठीक है जी। अब बात करते हैं जीन साइलेंसिंग की, ठीक है। तो यहाँ पे ये समझ आ गया सारा, बताइए, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन के साथ पूछ सकते हैं। देखो हाँ, अब इन्होंने बताया श्रेया ने कि क्वेश्चन क्या है। एक तो देखो सीधा ही आ गया CAR T cell therapy recently news में थी, किसको ट्रीट करती है, कैंसर आ गया। दूसरा बेस editing रिसेंटली न्यूज़ में थी, किसकी ट्रीटमेंट के लिए, कैंसर आ गया। तीसरा यहाँ पे आपको CAR-T cell therapy जो है उसके अंदर हम करते क्या है, उस प्रोसीजर के ऊपर आपको दो तीन लाइनें आ गई, या फिर यहाँ पे बेस editing के ऊपर आ गई, तो वहाँ पे हमने ये सारा पढ़ लिया। अब हमारा क्वेश्चन वहाँ पे गलत नहीं होने वाला, तो जो जितनी हमने इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले ली है, ठीक है, ओके। तो दोस्तों जैसा कि आपने यहाँ पे CAR T cell therapy and base editing के बारे में पढ़ा, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी यूपीएससी के लिए बहुत ज़रूरी है, तो इसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस भी देते हैं और इसको हम टेक्निकल एंगल से किस तरह से हम अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएं, जाके रट्टा ना लगाएं, तो वो सारा कुछ हमने डिस्कस किया। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आप बाकी भी पूरा कोर्स देखना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए आप हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। आप इस दिए हुए नंबर के ऊपर कॉल कीजिए या हमारी वेबसाइट के ऊपर विजिट कीजिए। So thank you very much.